कि आप आप सबी को नमस्कार में चैनल पे इस टॉपिक नाम है कником वीड़ेंक इस टॉपिक को सीखना करते हैं इस टॉपिक को समझना इस टॉपिक जो आपको कहीं भी भी पढ़ने को नहीं मिल पा रहे होंगे और अगर आप बुक पढ़ रहे होगे तो आप जैसी खोल पा रहे होगे वैसी बंद कर देरोगे क्योंकि ऐसे टॉपिक को समझने के लिए टीचर की हैलप जरूरी है इन टॉपिकों को मैं ऐसा क्या है यह इसे अलग तरीकी के टॉपिक्स होते हैं कारवीन, नाई ट्रीड, बेंजाइन, ट्राइरेडिकल, डाइरेडिकल ऐसे कॉंसेट्स होते हैं जहां पर आपको एक टीचर की हेल्प जरूरी होती है तो मैं चाहता हूँ इस टॉपिक को मैं आपको एकदम अच्छे से समझाओ अच्छे से सारे के सारे कॉंसेट्स को सिखाऊ जो की आप एकदम रियक्शन्स में अप्लाइ करना सीख सको देखे, इन टॉपिक की सबसे बड़ी जो दिक्कत होती है हमारे सामने जो आती है जो मैंने खुद फिल की थी अपने टाइम पे वो यह फिल की थी कि इन टॉपिकों को हम पढ़तो लेते हैं रखतो लेते हैं लेकिन जब कोशन्स आते हैं तो हम कोशन्स में अप्रोच नहीं कर पाते हैं कि कार्वीन कहां फॉर्म हो रहा होगा, कैसे फॉर्म हो रहा होगा, कैसे अटेक कर पा रहा होगा, क्या समझ पा रहे हो, ये चीज आने के लिए आपको questions भी practice करने पड़ेंगे ही इस topic के लिए, देखिए, कार्व गटाइन, कार्व नाइन और कार्वन फिरेडिकल में इतनी दिक्कत होती नहीं है, क्योंकि हम इसको 11th class से लेके पढ़ते आ रहे हैं, तो हमें आदत है उनको नाम सुनने में, लेकिन जब हम कार्वीन की बात करते हैं, नाइटरीन की बात करते हैं, बेंजाइन की बात करते हैं, तो इन topic को को बहुती कम जिके सुनने को मिलता है, पहल दूसरी बात, दूसरी बात अगर सुनते हैं, तो वैसे ही ये खतम हो जाता है, शुरू होते ही, लेकिन अब हम इसका एकदम detailed overview पढ़ने जा रहे हैं, एकदम अच्छे से कि कब concept हमारे पास क्या-क्या रहा होगा, देखिए, अगर मैं आपसे बात करता हूँ, तो कार्वीन पर जो अगला टॉपिक पढ़ना है, हमें stability of कारवीन, फिर अगला टॉपिक पढ़ना है, हमें formation of कारवीन, कहां पर कारर्वीन का formation हो रहा होगा, और किस-किस तरीखे से हम कारवीन बना पा रहे होंगे, और जो इसका अगला टॉपिक रहा होगा, reaction of कारवीन, यह कुछ तेल में बहुत ही अच्छी से study करने हैं अगर इन topics की मैं आपसे बात करता हूँ तो एक एक करके हम topic उठाना start करते हैं सबसे पहले अगर मैं आपस basic concepts की बात करता हूँ तो इस basic concepts का आप समझनी कोशिच करेगा देखिए अगर मैं आपके सामने कुछ यहाँ पर reactive intermediate लिख देता हूँ तो आप उसमें से पैचान के मुझे बताइएगा कि इसमें हमारे पास कर्वीन कौन से है और बाकी सारे कौन से हैं अगर आप जहाँ से देख पा रहे हो यह सारे की सारे ही reactive intermediates आपने अच्छे से पढ़ रखे हैं यह जो पहला वाला है इसका नाम है कार्वकटाइन यह जो दूसरा वाला है इसी को हम लोग बोलते हैं कार्वीन यह जो इसको बोलते हैं कार्वन और इसको बोलते हैं कार्व करने जा रहे हैं देखिए अगर मैं आप से कार्वीन की जो सबसे पहली बात जो मेरे दिमाग में आती है कार्वीन को लेके वो यह आती है कि हमारे पास यह बहुती क्या होता है short lived रहा होता है बहुती थोड़े समय के लिए होता है even जो उसका T half होता है half life time period होता है वो just in nanoseconds और उससे भी छोटा रहा होता है पहली बात तो हमारे पास यह रही होती है कार्वीन की अगली जो बात मेरे को धिमान आती है वो आती है कि कार्वीन actually क्या होता है conjugate base of carbocatird रहा होता है कार्वीन जो रहा होता है Wakा वो conjugate base of carbocatird रहा होता है क्या आप समझ पा रहे हो conjugate base का मतलब वह है species जिससे H+. निकालने के बाद हमें मिल रही हो जो चीज conjugate base of carbon 10 रहा होता है अगली जो चीज carbon की मैं आप से discuss करना जाता हूँ कि यह क्या है हमारे पास unstable species है यह हमारे पास एक unstable species है reason उसका यह रहा है कि इसके अंदर 6 valence electron है अगर आप अच्छे से देख पा रहे हो अच्छे से समझ में आ रहा होगा तो यहाँ पर हमारे पास अगर अच्छे से इसको बनाओगे H2 हटाओ और यहाँ पर H लगाओ यहाँ पर H लगाओ तो 2 electron यहाँ दो electron यहाँ जो की bonding electrons हैं और 2 electron जो की non bonding electrons हैं तो यह 6 valence electron देने हैं जिससे क्या है अप्टेट not complete तो अप्टेट complete होने की नहीं complete होने की वज़े से यह क्या है एक unstable species रहा होगा अब जो मुझे अगली बात आ रही है कि कार्विन क्या होता है neutral in nature होता है कार्विन क्या होता है एक neutral species होती है charge species नहीं होती है इस point को आप याद रखेगा बहुत ही important point हमारे पास यहाँ पर निकल कर आ रहा है तो यह इसकी वज़े से हमारे पास यह concept सारा का सारा रहा होगा अगर यह आप सारा concept समझ पा रहे हैं तो मच्छे से जो सफसे mean बात है कि यह behave as electrophile कर पा रहा होता है behave as electrophile कर पा रहा होता है मतलब कि क्यों क्योंकि एक electron deficient species है क्योंकि six valence electron है इसलिए electrophile विएक कर पा रहा होगा मतलब इस पे हमेशा nucleophile attack करना चाह रहा होगा always nucleophile attack करना चाह रहा होगा क्या आप इस बात को समझ पा रहे हो यह जो बात मैंने आपको neutral वाली बताई है इस बात को मैं आपको formal charge से समझाने की कोशिश करता हूँ अगर मैं आपको formal charge निकाल के बताऊँ इस carvine का तो formal charge क्या होता है सबसे पहले आप valence electron देखिए इस carvine के valence electron अगर आप total valence electron देख पा रहे हैं तो हमारे पास four valence electron रहे होते हैं अगर balance रिटन देखोगे फिर minus इस में से करना होता है bonding electrons अगर आप देख पा रहे हो तो हमारे पास क्या होते है bond pairs जो होते हैं हमारे पास वो यहाँ पर हमें minus कर रहे होते हैं और फिर इसके बाद जो अगला part है हमारे पास वो यहाँ पर हमारे पास क्या रहे होते हैं वो हमारे पास यहाँ पर non bonding electrons रहे होते हैं क्या आप समझ पा रहे हो यह सारे ही concept को आपके अच्छे समझे हो तो यहाँ पर हमारे पास जो फॉर्मल चार्ज आ रहा है वह जिरो आ रहा है इसका मतलब यह है एक neutral species रही होगी I hope आपको यह सारे concept बहुत ही अच्छे से carving के समझ में आ रहे होगे अब यह क्या है short lift है इसका half lifetime T half just like nanosecond में है तो इसलिए यह है एक highly reactive species रही होगी इसलिए यह है एक highly reactive species रही होगी यह है इतनी सारी बाते जो अभी तक हमने की है यह हमारा carving का एक छोटा सा background जो मैंने आपके सामने बना के तयार कर दिया है अब मैं आपको एक अगली topic की तरफ लेके चलता हूँ जिसका नाम है हमारे पास types of carving हमने अपना पहला topic पढ़ लिया है types of basic concepts अब हम पढ़ने जा रहे है types of carving types of carving को अगर मैं आपको पढ़ाने की कोशिश करता हूँ पढ़ाना समझाने की कोशिश करता हूँ तो आप सबसे पहले यह सीके कि carving को किस basis पर classify किया गया है अगर मैं आपको अच्छे से समझा हूँ अच्छे से सीखाऊ तो हमारे पास यहां पर the electrons on the basis of non-bonding electrons क्लासिफाई को 2 तरीके से डिवाइड गया है도 क्लासिफाई किया गया है एक तो होता है है हमारे पास singlet carbine और एक होता है हमारे पास triplet carbine तो हमारे पास दो त्रेके carbine होते हैं एक carbine singlet carbine एक carbine triplet carbine देखे singlet carbine की अगर मैं आपसे पहली बात करता हूँ तो यहाँ पर क्या होते हैं electron paired होते हैं यहाँ पर क्या होते हैं हमारे पास इलेक्ट्रोन पेर्ड रहे होते हैं और अगर मैं आपसे दूसरी बात करता हूँ इसकी not detected by ESR not detected by electron spin resonance यह है electron spin resonance से detected नहीं किये जा सकते क्योंकि यह पेर्ड इलेक्ट्रोन रहे होंगे और अगर मैं आपसे अगला जो बहुत ही important concept रहा है इसका structure इस singlet कार्वीन का जो की हमारे पास क्या रहा होता है कुछ इस तरीके से रहा होता है CHH और हमारे पास यहाँ पर क्या रहा होता है यहाँ पर कुछ इस तरीके से इस तरीके से हमारे पास यह paid electrons रहे होते हैं क्या आप समझ पा रहे हो तो इसका मतलब अगर मैं आपसे पूसता हूँ, इसकी hybridization क्या रही होगी हमारे पास, तो आप अराम से बता सकते हो, इसकी hybridization कार्विन की SP2 रही होगी, और यह है एक trigonal planar है, और सबसे important बात अगर मैं आपको बता हूँ, यह जो bond angle है, यह bond angle something 100 to 110 degree के बीच में रहा है, क्या आ concept समझाता हूँ, triplet carbon के बारे में, तो सबसे पहली बात यहाँ पे क्या होते हैं, electron unpaid रहे होते हैं, यहाँ पर electrons क्या होते हैं, हमारे पास, unpaid रहे होते हैं, अगली बात अगर मैं आपसे बताऊं, detected by ESR, यह है, electron spin resonance से अराम से detected किये जा सकते हैं, तीसरी बात अगर मैं आपक इसमें रहा होगा और एक इसमें रहा होगा, इसकी भी अगर मैं आपसे hybridation की बात करता हूँ, तो यहाँ पर इसकी भी hybridation हमारे पास SP2 रही होती है, लेकिन अगर मैं bond angle की बात करता हूँ, तो यहाँ पर जो bond angle है, वो something 130 degree to 150 degree रहा होता है, इस तरीके से हमारे पास on the basis of non bonding electron, दो तरे की carving होती है, एक singlet carving और एक triplet carving, देखे, इनका नाम singlet और triplet क्यों पढ़ा है, इस चीज को हम सीखना start करते है, देखे, अगर मैं आपको spin multiplicity के बारे में बता हूँ, 2s plus 1 is known as spin multiplicity जहां पर s stands for कि उसके जो spin की value रही होगी वो क्या रही होगी अगर इसके basis पर मैं define करो अगर माल लिजे यहां पर जो s की value है वह 0 रही होगी मतलब कि जो electrons होंगे वो यहां पर paired रहे होंगे जिसके विससे यह plus half रहा होगा यह minus half रहेगा प्लस half minus half जो यहां पर spin value देंगे वो है 0 देंगे अगर इस value को आप इस पर पूट करेंगे तो 2 into 0 plus 1 is equal to 1 तो यह 1 जो आ रहा है इसी basis space को नाम दे दिया गया है singlet तो इसी तरीके से singlet carvene में जो spin की यहां पर value रही होगी क्योंकि यहां पर अलग-अलग p orbital में मौझूद है हमारे पास एक लेक्टोन यहां है तो एक लेक्टोन यहां है जिसकी वज़य से यहां पर जो हमारे पास यहां पर जो हमारे पास plus half और plus half करके one value आ रही होगी spin की तो अगर मैं इसको इस formula में पूट करता हूँ तो 2 into 1 plus 1 is equal to 3 और यह जो 3 आ रहा है इसी basis पे इसको नाम दे दिया गया है triplet carvene क्या आप समझ पा रहे हो कि यह singlet और triplet का जनम कहां से हुआ है तो यह बात तो हमने सारी की सारी इक्दम बढ़िया तरीके से कर ली क्या सीखा भी तक हमने carvene की कुछ important बाते जानी जिसमें सबसे बहली बात हमने जानी कि वह बहुत ही highly reactive species रहा होता है और बहुत ही short lived रहा होता है दूसरी बात हमने यह जानी कि वह unstable रहा होता है फिर हमने जानना सीखा कि types of carvene क्या होती है तो दो तरह की carvene होती है एक होती है singlet carvene और एक होती है triplet carvene यह है जो type है यह है non warning electron के हिसाफ से किया गया है अगर आप singlet carvene के देखो के तो यहाँ पर एक ही pure utile में क्या है paid electron है और यहाँ पर अलग-अलग pure utile में क्या है unpaid electron है तो इतनी बात आपको singlet और triplet के बारे में आनी चाहिए अब मैं आपसे एक छोटी सी बात करना जाता हूँ stability of carvene देखे अगर मैं आपसे stability of carvene की बात करता हूँ तो हमारे पास दो factor रहे होते हैं जिसके basis में हम stability of carvene बता पा रहे होते हैं सबसे पहला जो एक factor रहा होता है वो factor हमारे पास रहा होता है stability of carvene को हम बढ़ जा रहे हैं सबसे पहला जो factor रहा होता है और फिर एक दूसरा factor रहा होता है सबसे पहला factor होता है हमारे पास spin multiplicity on the basis of spin multiplicity हम लोग आराम से बता सकते हैं वह कार्वीन क्या है stable कौन सी रही होगी तो अगर हम आपको बताओ अगर हम आपको बताओ on the basis of spin multiplicity तो हमारे पास जो triplet कार्वीन है वह जादा stable रही होगी as compared to singlet carven क्यों भाई आप खुद देखो अगर आप triplet कार्वीन का structure देखोगे तो वहाँ पर दो अलग-अलग pure deal में क्या है unpaid electron है अगर आप singlet carven देखोगे तो वहाँ पर क्या है paid electron है जिसकी वज़े से हमारे पास इसमें repulsion जाद रहा होगा तो triplet कार्वीन क्या है जादा stable है because of less repulsion because of less repulsion तो यह हमारे पास पहला parameter हो गया stability of carven का अगर मैं आपसे दूसरे parameter के बात करता हूँ electronic effects अगर मैं आपसे दूसरे factor के बात करता हूँ electronic effects तो electronic effects में क्या है वह मतलब कि अगर किसी भी carven से किसी भी carven से अगर कोई electron releasing group attached रहा होगा क्योंकि carven is electron deficient species अगर कोई electron deficient species है अगर उससे कोई electron releasing group attached है इसका मतलब वह क्या रहा होगा stable रहा होगा example की बात करता हूँ कि मान लिजे हमारे पास यहाँ पर एक carven कुछ इस तरही के से दिया हुआ है अब इस carven की बात करता हूँ तो यहाँ पर यह है electron releasing group है तो यह है यहाँ पर पका singulate carven ही रही होगी क्यों क्योंकि oxygen अपने loan पर इस vacant period में देखे इसको stabilize कर देगा due to P pi P pi bonding क्या समझ पा रहे हो तो always on the basis of electronic effects अगर electron releasing group लगे होगे तो हमेरे पास हमेशा singulate carven is more stable than triplet carven क्योंकि अगर आप इसको triplet carven की तरह feel करते तो उसके दोनों pure utile क्या होते है half field होते जिसकी वज़े से यहाँ oxygen का जो loan pair है वह इसके साथ P pi P pi bonding नहीं कर पाता तो यह guarantee के साथ यह है हमारे पास singulate carven रही होगी क्योंकि यहाँ पर एक vacant pure utile होने की वज़े से क्या हो रहा है P pi P pi bonding हो पा रही और stabilization अराम से हो पा रहा है और यही back bonding का एक कारण है क्योंकि है एक electron deficient species थी तो इसकी तमन्ना रही होगी electron लेने की तो वो electron back bonding के through भी ले सकती है अब मैं आपसे question पूरना जाता हूँ कि आपको यह सारी चीजे एकदम अच्छे समझ मा रही है सारे concert एकदम अच्छे समझ मा रहे है अब मैं आपको एक जो concert बताना जाता हूँ वह question कुछ एक कराता हूँ कि आपस बोसता हूँ बताईए इनमें सबसे stable carvine कौन सी रही होगी अगर मैं आपसे question पूछू बताईए हमारे पास example है कुछ C F2 अगला है हमारे पास C C A2 फिर अगला है हमारे पास C BR2 और फिर अगला है हमारे पास C I2 यह हमारे पास carvine है मैं आपसे question पूसता हूँगी पताइए इन में सबसे stable carvin कौन सा रहा होगा तो यह चीज़ देखने के लिए आप तो यह देखिए कि यहाँ पर 2P 2P back bonding होगी क्योंकि सब पर lone pair है क्या feel पा रहे हो सारही item जो यहाँ पर लगे होगे हैं सब पर क्या है lone pair है और यहाँ पर vacant orbital है सारी की सारी singlet carvin है तो यहाँ पर यह दे रहा होगा तो यहाँ पर 2P 2P है यहाँ पर 2P 3P है यहाँ पर 2P 4P है और यहाँ पर 2P 5P है और आपको पता है जितना बढ़िया मतलब यहाँ पर effective overlapping उतना बढ़िया वहाँ पर donation और उतने बढ़िया वहाँ पर stability of carbon रही होगी इसी तरीके से मैं आराम से बता सकता हूँ हूँ यह carbon इस तरीके से stability order रख पा रही होगी अगर मैं आपसे अगले question की बात करता हूँ एक अगला question अगला concept है कि बताएए हमारे पास यहाँ पर कुछ इस तरीके से यह carbon दी हुई ह है और इस तरीके से हमारे पास ही सारे के सारे concepts दीए हुए हैं तो आप मुझे बताना कि हमारे पास कौन सा कार्वीन रहा होगा इनमें से stable अगर मैं आप से इसकी बात करता हूँ तो यहाँ पर मैं आराम से बता सकता हूँ कि यहाँ पर loan पे रहे हैं यहाँ पर back bonding के पूरे donation कर पा रहा होगा अगर triplet carbon होगी तो दोनों ही half filled पर रहे होगे तो वहाँ पर donation नाम के भी चीज नहीं हो पा रहे होगी इसी तरीके से यहाँ पर donation हो रहा होगा तो singlet is more stable than triplet और इस वाले में अगर बात करता हूँ तो triplet is more stable than singlet क्योंकि यहाँ पर कोई back bonding होने की chances है नही इसलिए यहाँ पर हम लोग क्या लगाएं के हम लोग यहाँ पर spin multiplicity वाला concept लगा रहे होंगे यह बात हमने कर ली है अब एक और बात अगर मैं आपको बताऊं नूट में वह बात मैं आपको बताना जाता हूँ और बात कुछ इस तरीके से है कि हमेशा आप याद रखना हम है हमेशा कि अगर माल लोग हमारे पास कुछ इस तरीके से कोई concept आ रहा है यहाँ पर यहाँ पर कार्वीन है और यहाँ पर nitrogen है और इससे हमारे पास वो लगा हुआ है कुछ भी bridgehead compound type का कुछ लगा हुआ है हमारे पास यह खतरनात सा करावना सा structure में जान बुछ के बना रहा जब भी हमारे पास steric effect लगे तो हमेशा वह carwin singlet carwin रही होती है हमेशा वह carwin always singlet carwin रही होती है क्या आप समझ पारे हो यह सौरा ही concept आपक तो मच्छे समझ पारे हो कि जब भी steric effect का काम आए जब भी steric effect की बात आए तो वह हमारे पास हमेशा singlet carwin ही रही होगी यह सारी बा हमने सीखा कि कार्वीन होती ही गया है कुछ important बाते और फिर हमने सीखा कि types of कार्वीन हमारे पास क्या रहे होते हैं